Hello friends, today we will discuss about a very important topic, how to take care of your plants in summer. So let's start the video. Friends, tip number one, watering. तो आपको सबसे पहले वाटरिंग का ध्यान रखना है, जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट आपके लिए है। आपको वाटरिंग हमेशा मॉर्निंग में या फिर आपको इवनिंग में करनी है। इसके अलावा बिल्कुल भी आप वाटरिंग मत कीजिए, वरना आपके रूट्स डैमेज होने का डर होता है। तो आप बिल्कुल या तो आप बिल्कुल मॉर्निंग में कीजिए या फिर बिल्कुल इवनिंग में। ये था टिप नंबर वन। और अब है टिप नंबर टू, ह्यूमिडिटी। तो अगर आप अपने प्लांट्स के आसपास ह्यूमिडिटी बनाए रखेंगे तो आपके प्लांट्स मेरी तरह देखिए ग्रीन और बिल्कुल हेल्थी रहेंगे। तो उसके लिए आप मल्चिंग कर सकते हैं, अपने प्लांट्स की मल्चिंग कर सकते हैं, या फिर आप स्टोन्स का यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप अपने प्लांट्स के पास एक बकेट में पानी भर कर रख दीजिए, वो भी यही काम करेगा। तो टिप नंबर थ्री है, प्लांट्स को आप इस तरीके से रखिए जैसे मेरे प्लांट्स हैं, एक साथ काफ़ी सारे प्लांट्स हैं। आप अपने प्लांट्स को अलग-अलग ना करके एक साथ झुंड में बना कर रखें, उससे भी ह्यूमिडिटी होती है और उससे भी आपके प्लांट्स बिल्कुल अच्छे सर्वाइव करते हैं और बहुत ज़्यादा हेल्थी रहते हैं। टिप नंबर फोर, प्रूनिंग। आपकी जो भी आपको अनवांटेड, जो भी आपको अनहेल्थी कोई भी ब्रांच लगे या फिर कोई लीव्स लगे या फिर कुछ भी आपको फ्लावर हो, उसको आपको फ़ौरन कट कर देना है। बिल्कुल इसकी, इससे आपका प्लांट बिल्कुल हरा भरा रहेगा और बिल्कुल भी उस पर कोई भी ड्राई लीव्स नहीं दिखेंगी या ड्राई ब्रांचेस नहीं दिखेंगी। और टिप नंबर फाइव है फर्टिलाइज़र। इस टाइम जो सीज़न होता है हमारे प्लांट्स का, इस टाइम उन्हें फर्टिलाइज़र भी बहुत ज़्यादा चाहिए होता है, तो आप फर्टिलाइज़र का ध्यान रखिए अपने प्लांट्स में। और काउडन का आप यूज़ थोड़ा कम कीजिए क्योंकि वो बहुत ज़्यादा गर्म होती है, आपके प्लांट को वो डैमेज कर सकती है क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी है। आप वर्मी कंपोस्ट का यूज़ करें, वो जो फर्टिलाइज़र है वो काफ़ी ज़्यादा ठंडा है, वो आपके प्लांट्स को नुकसान नहीं देगा। टिप नंबर सिक्स, अगर आपके, अगर आपके प्लांट में, आपके पॉट में कोई ऐसा प्लांट है जो घास, जिसे आप घास कह सकते हैं, इस तरह का है कोई प्लांट, तो आप उसको फ़ौरन रिमूव कर दीजिए क्योंकि वो आपके प्लांट की फर्टिलाइज़र की या फिर आपके वाटर की एनर्जी अपने अंदर लेता रहता है, जो कि आपके प्लांट के लिए सही नहीं है। अब टिप नंबर सेवन। तो आपके प्लांट्स के लिए मॉर्निंग की जो लाइट है वो सबसे अच्छी है। तो आप अपने प्लांट को मॉर्निंग की लाइट दीजिए और अपने प्लांट्स को शेड में रखिए या फिर ग्रीन नेट के नीचे रखिए। टिप नंबर एट, अपने प्लांट्स को आप शॉवर कीजिए, दिन में दो बार शॉवर कीजिए, जैसे मैं अपने प्लांट्स को कर रही हूँ। इससे आपके प्लांट्स ठंडे रहते हैं, ह्यूमिडिटी बनी रहती है और आपके प्लांट्स बहुत अच्छे ग्रीन और बिल्कुल हरे भरे रहते हैं। मैं भी अपने प्लांट्स को दो टाइम शॉवर करती हूँ और एक टाइम वाटरिंग करती हूँ। ज़्यादा तेज़ गर्मी में ये सबसे अच्छा काम करता है आपके प्लांट के लिए, तो आप इसका भी यूज़ ज़रूर कीजिए। और टिप नंबर नाइन जो लास्ट है, पेस्ट कंट्रोल। तो आप इस टाइम पे बहुत ज़्यादा जो है इंसेक्ट हमारे प्लांट में लगते हैं। आप अपने टाइम टू टाइम अपने प्लांट को दवाई का स्प्रे कीजिए, अपने प्लांट की न्यू लीव्स को बचाइए। सबसे ज़्यादा अटैक जो करते हैं इंसेक्ट वो न्यू लीव्स पर ही करते हैं, तो प्लीज़ अपने प्लांट्स की न्यू लीव को जितना हो सके आप बचाइए, क्योंकि अगर आपने एक बार अपनी न्यू लीव्स को बचा लिया तो आपके प्लांट्स को इंसेक्ट कुछ नहीं कर पाएगा। तो आप अपनी न्यू लीव्स को बचाइए, टाइम टू टाइम आप दवाई का स्प्रे करते रहिए और चेक करते रहिए अपने सभी प्लांट्स को। तो I hope मैंने आपको सभी टिप्स बता दीजिए, इन टिप्स को फॉलो कीजिए और अपने प्लांट्स को बहुत अच्छा बनाइए। बाय।